Hello friends, welcome back to my YouTube channel Debiss Creation. आज मैं 38 इंच ब्लाउज के बैक नेक डिज़ाइन आप लोग के शेयर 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 करूंगी। इस ब्लाउज के लेंथ ले ली हूँ 15.5 इंच, 38 का चौथा भाग है साढ़े नौ, डेढ़ इंच प्लस की हूँ तो इलेवेंथ इंच। शोल्डर ले ली हूँ सेवन इंच, आर्म होल है सेवन पॉइंट फाइव इंच। ये बोट नेक के ऊपर डिज़ाइन बनेगा तो नेक विड्थ ले ली हूँ साढ़े तीन इंच, नेक लेंथ ली हूँ बोट नेक का नेक जो लेंथ होता है वो तीन इंच पे निशान लगाई हूँ। टोटल लेंथ होगा साढ़े ग्यारह इंच, इलेवन पॉइंट फाइव इंच और नीचे से भी साढ़े तीन इंच पे निशान लगा के चौकोन बॉक्स बना लूँगी। ऊपर से भी बोट नेक का शेप दे दूँगी, हल्का सा गोलाई शेप देते हुए, और नीचे से एक इंच छोड़ के फिर निशान लगाऊंगी और सीधा लाइन ड्रॉ कर लूँगी और साइड लंबाई से भी एक इंच पे निशान लगाऊंगी जैसे आप लोग वीडियो में देखें। उसके बाद हार्ट शेप टाइप का डिज़ाइन दूंगी मैं गोलाई करके। ये डिज़ाइन ये हो गया है। अब ये देखिए ऐसे अब इसको काट काट लूँगी, धीरे धीरे करके काटना है और देखना है डिज़ाइन जैसे आप लोग ड्रॉ करेंगे उसी के ऊपर से काटना, नहीं तो आगे पीछे काटने से डिज़ाइन ख़राब हो जाएगा। ये हो गया काटना। अब मेन फैब्रिक को भी काट के रख दी थी, इसके सीधे वाले पार्ट पे अस्तर कपड़े को रखना है और अस्तर कपड़े को रख के फिर इसके ऊपर से स्टिच करूँगी मैं। ऐसे धीरे धीरे करके स्टिच करते रहना है, एकदम हल्के हाथ से स्टिच करना, नहीं तो डिज़ाइन बिगड़ने का चांसेस रहता है क्योंकि इसमें पेपर पेस्टिंग की यूज़ नहीं कर रहे हैं। आप लोग चाहे तो इसमें पेपर पेस्टिंग की यूज़ कर सकते हैं। आ, ये थोड़ा मोटा कपड़ा है तो इसीलिए मैं पेपर पेस्टिंग की यूज़ नहीं कर रही हूँ, ठीक है। तो चलिए स्टिचिंग हो गया है। अब एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा फैब्रिक जो है अंदर का उसको कटिंग कर लेना है। ये आधा इंच के मार्जिन छोड़ते हुए जैसे सिलाई लगाई हूँ वैसे ही उसके हिसाब से कटिंग कर लेना है पूरा। कटिंग करने के बाद पूरा जो नेक का डिज़ाइन है उसके ऊपर छोटा छोटा कट लगा दूंगी ताकि आसानी से बैक साइड में ये फोल्ड हो जाए। ये देखिए अब पीछे पलटाने के बाद सीधा कर लूँगी और थोड़ा नाखून से ना हल्के हाथों से प्रेस कर लेना है। प्रेस करने के बाद फिर ये पीछे बैक साइड में अच्छे से फोल्ड हो जाता है।
तो ये कोई भी नोकीला चीज़ से ऐसे कोना निकाल लेना है, क्योंकि ये मेन जो कोना है ये डिज़ाइन का सबसे मेन चीज़ है। यही अगर बिगड़ जाएगा तो डिज़ाइन उभर के नहीं दिखता है। तो चलिए उसके बाद फिर स्टिच कर लेना है नेक के डिज़ाइन के ऊपर से, और ऐसे धीरे धीरे करके स्टिच करके पूरा आगे बढ़ते जाना है और मेन फैब्रिक के साथ अस्तर कपड़े को अटैच कर लेना है। तो आप लोग कोई वीडियो अच्छा लगेगा तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर कीजिए। जिन लोग मेरे चैनल पर नए हैं, मेरे आज मेरे चैनल को Subscribe कीजिए, मुझे सपोर्ट कीजिए इस तरह के नया नया डिज़ाइन देखने के लिए। और कोई भी डाउट रहेगा डिज़ाइन के बारे में आप लोग कमेंट बॉक्स पे ज़रूर मुझे पूछ सकते हैं, उसके मैं उसका आंसर देने की कोशिश करूँगी। तो चलिए ऐसे धीरे धीरे करके स्टिच करना हो गया है। अब जो एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा फैब्रिक है चारों तरफ से उसको कटिंग कर लेना है। एक्स्ट्रा फैब्रिक को कटिंग करने के बाद फिर आगे आप लोग को दिखाती हूँ। ये हो गया है। अब दोनों तरफ से मैं टक्स लगा दूंगी। सेंटर पॉइंट से साढ़े चार इंच के गैप में चार इंच के लंबाई में टक्स लगा लूँगी और टक्स लगाने के बाद फिर कमर पट्टी को अटैच करूँगी। ठीक है, ये देखिए दोनों तरफ टक्स लगाना हो गया है। अब ये कमर पट्टी के एक तरफ आ, सिलाई करके फोल्ड करके आ, तैयार रखी थी, अब इसको अटैच कर दूंगी। और कमर पट्टी जोड़ते समय ये बीच में एक प्लेट्स लगा देना ताकि खिंचाव नहीं आए। ठीक है, ये देखिए अब इसको पीछे पलटा के स्टिच कर लूँगी। अभी कच्चा सिलाई दे रही हूँ, बाद में इसमें तुरपाई कर लूँगी। अब पट्टी ले ली हूँ लूज बनाने के लिए, डेढ़ इंच चौड़ी पट्टी, और इसको ऐसे डबल फोल्ड करके स्टिच कर लूँगी। जितना पतला पट्टी बनाएंगे लूप्स देखने में अच्छा लगता है। फिर डेढ़ इंच के लंबाई में इसको कटिंग कर लेना है। चार ठोक लूप्स कटिंग कर लूँगी। लूप्स के लिए जो लंबाई में ये पट्टी को कटिंग कर लेना है डेढ़ इंच के लंबाई में। ये हो गया है। अब इसको फोल्ड करके फिर अटैच कर लूँगी। इधर भी दो रहेगा, लेफ्ट साइड में दो, राइट साइड में दो पट्टी मैं अटैच कर लूँगी। ठीक है, अब मैं इसके ऊपर एक लेस अटैच करूँगी। आप लोग लेस को यूज़ भी कर सकते हैं और इसको स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन मैं इधर अटैच करूँगी। इसके साथ बहुत ही प्यारा लगेगा डिज़ाइन लेस अटैच करने के बाद। धीरे धीरे करके कोना को देखते हुए खास करके ये लेस को अटैच करना है। वो जो ऊपर में लूप्स लगाई हो उधर अगर लेस अच्छे से नहीं लगा हो तो डिज़ाइन अच्छे से उभर के नहीं आता है। चलिए लूप लेस लगाना कंप्लीट हो गया है। अब इसके अंदर मैं डोरी को डालूंगी।
ये देखिए इधर से डालूंगी और दूसरा साइड से निकालूंगी। सेम दूसरा जो डोरी है दूसरे तरफ का उसको भी ऐसे ही डालना है। ये देखिए अब डालने के बाद इसके अंदर मैं लटकन बनाऊंगी। इसके लिए चार बाई चार का चौकोन पीस ले ली हूँ और इसको ऐसे ट्रायंगल शेप में फोल्ड करके स्टिच कर लूँगी। ये देखिए ये हो गया है। अब इसको बांध दूँगी। तो ये डिज़ाइन मेरा बन के रेडी हो गया है। तो आप लोग को वीडियो अच्छा लगेगा तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर कीजिए। जिन लोग मेरे चैनल पे आज नए हैं मेरे चैनल को Subscribe कीजिए, मुझे सपोर्ट कीजिए। आज के लिए यहाँ तक, फिर मिलते हैं नेक्स्ट डे नया डिज़ाइन के साथ। तब तक के लिए बाय बाय। और हाँ, ज़रूर कमेंट करके बताइए डिज़ाइन कैसा लगा।